Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं भारत के परिवहन। तो परिवहन में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो भारत का परिवहन है उसे तीन भागों में बांटा गया है। तो वो कौन कौन से भाग है? तो सबसे पहले आता है स्थल, सेकंड नंबर पर आता है जल और थर्ड नंबर पर आता है वायु परिवहन। तो ये सभी आपने कॉमन पढ़ा हुआ है कि परिवहन है जो वो तीन प्रकार का होता है, स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन। इसके बाद जो स्थल परिवहन है उसको भी आगे क्या है डिवाइड किया गया है। तो वो कौन कौन से भागों में डिवाइड किया गया है? तो एक रेल परिवहन है, एक सड़क परिवहन है और पाइपलाइन। उसी तरीके से जो जल परिवहन है उसे भी दो भागों में बांटा गया है, एक समुद्री परिवहन हो जाएगा जल परिवहन और एक आंतरिक जल परिवहन। और जो वायु परिवहन है इसको भी दो भागों में बांटा गया है, एक तो घरेलू वायु परिवहन और एक है अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन। तो आज जो हम अपनी वीडियो में पढ़ने वाले हैं वो है सड़क परिवहन। तो नॉर्मली क्या होता है कि जो क्वेश्चन होते हैं उसमें यही पूछा जाता है कि जो पूरा से पश्चिमी गलियारा है वो कहाँ से कहाँ तक जाता है, या फिर उत्तर दक्षिण गलियारा, या फिर कोई भी एनएच यानी कि नेशनल हाईवे के बारे में पूछा जाता है। तो उसी के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। नॉर्मली क्या है कि जो एनएच है उनके नाम काफ़ी अब परिवर्तित कर दिए गए हैं, बट जो पेपर है वो क्या है कि एनसीईआरटी की बुक्स के अकॉर्डिंग आता है और उन बुक्स में अभी भी क्या है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग के नाम है यानी कि नेशनल हाईवेज के जो नंबर है वो पुराने ही चले आ रहे हैं। तो अब हम दो वीडियोस बनाएंगे जिसमें एक वीडियो में हम पुराने नंबर के अकॉर्डिंग नेशनल हाईवे करेंगे और एक जो नए नेशनल हाईवेज नंबर आए हैं उनके अकॉर्डिंग करेंगे। तो जो आज हम करने वाले हैं वो एनसीईआरटी बुक्स के अकॉर्डिंग एंड जो पुराने नेशनल हाईवे नंबर्स हैं उनके अकॉर्डिंग करेंगे। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो कौन-कौन से पूछे जा सकते हैं तो इसके बारे में देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या आता है कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो इसका जो आंसर है वो है एन एच फोर्टी फोर। जो एन एच फोर्टी फोर है वो क्या है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। अब ये कहाँ से कहाँ तक जाता है इसको हम map के अकॉर्डिंग देखेंगे। तो बहुत इजी है, अगर आप एक या दो बार इस वीडियो को देखोगे तो आपको यानी कि रटने की जरूरत नहीं है, आप इस इजी वे में समझ जाओगे। तो एन एच फोर्टी फोर है जो वो भारत का सबसे लंबा क्या है नेशनल हाईवे है और ये कहाँ से कहाँ तक है, तो ये जम्मू कश्मीर से शुरू होता है श्रीनगर से और ये क्या है दक्षिण में कन्याकुमारी तक जाता है। तो इस तरीके से हम एक लाइन बना देंगे ताकि हमें समझ भी आ जाएगा। तो ये वाला जो नेशनल हाईवे है वो है एन एच फोर्टी फोर। इसे उत्तर दक्षिण गलियारा भी कहते हैं क्योंकि ये उत्तर में जम्मू कश्मीर से शुरू होता है और दक्षिण में कन्याकुमारी तमिलनाडु तक है। इसका नाम है एन एच फोर्टी फोर। तो हमारा पहला क्वेश्चन ये क्लियर हो गया कि उत्तर दक्षिण गलियारा कौन सा है, तो एन एच फोर्टी फोर कहाँ से कहाँ तक है, तो जम्मू कश्मीर से लेकर तमिलनाडु तक। और यही जो एन एच फोर्टी फोर है ये भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। दूसरे नंबर पे आता है कि पूरब से पश्चिम गलियारा कहाँ से कहाँ तक है और उसका क्या नाम है। तो जो पूरब से पश्चिमी गलियारा है वो गुजरात से शुरू होता है, गुजरात के पोरबंदर से ये शुरू होता है एंड इसके बाद ये असम के सिलचर तक जाता है। यहाँ पर बांग्लादेश है, तो इस तरीके से एक बार इंडिकेट कर देते हैं।
तो ये जो एनएच है, ये पूर्व से पश्चिमी गलियारा है, जो कि गुजरात के पोरबंदर से शुरू होता है एंड ये असम तक यहाँ पर है। और इसका क्या नाम है? तो एन एच ट्वेंटी सेवन। तो ये जो एनएच है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही पूछा जाता है पूरा पश्चिम गलियारा कहाँ से कहाँ तक है और वो कौन सा नेशनल हाईवे है, तो एन एच ट्वेंटी सेवन। और हमने अब देख लिया है पूरा से पश्चिम गलियारा, उत्तर दक्षिण गलियारा हमने देख लिया है। अब इसके बाद हम देखेंगे जीटी रोड। तो ये जो जीटी रोड है ये काफ़ी बार यानी कि क्वेश्चन में पूछा गया है, तो इसके बारे में देखेंगे। बट इसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है कि पूर्व से पश्चिम और उत्तर दक्षिण गलियारा है जो वो आपस में एक दूसरे को कहाँ पर काटते हैं, तो जहाँ पर ये काटते हैं उसका क्या नाम है? झांसी। झांसी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। तो झांसी नामक स्थान पर क्या है, उत्तर दक्षिण और पूरा पश्चिम गलियारा है जो वो एक दूसरे को आपस में काटता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है जीटी रोड। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं जो जीटी रोड है उसे ग्रांड ट्रंक रोड भी कहते हैं। ये जो रोड है जीटी रोड, ये शेरशाह सूरी के द्वारा बनवाई गई थी। प्राचीन समय में जो जीटी रोड है वो पाकिस्तान से लेकर बांग्लादेश तक थी, जिसमें क्या है कि भारत है जो वो बीच में आता था, तो इसी कारण भारत में भी क्या है ये जीटी रोड का निर्माण करवाया गया था, यानी कि पा, पाकिस्तान से लेकर बांग्लादेश तक क्या है जीटी रोड थी। लेकिन वर्तमान समय में ये जो जीटी रोड है वो कहाँ से कहाँ तक है, तो ये पंजाब में अमृतसर से लेकर कलकत्ता तक है, अमृतसर से कलकत्ता तक। अब ये जो जीटी रोड है इसकी जो नंबरिंग है पुराने नंबर के अकॉर्डिंग आज हम देख रहे हैं एनएच, तो इसमें जो जीटी रोड है इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये पंजाब से लेकर कलकत्ता के बीच में आती है। तो इसमें जो नेशनल हाईवे है वो दो हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए दिल्ली, तो जो अमृतसर से लेकर दिल्ली तक का नेशनल हाईवे है उसका नाम है एन एच वन, तो यहाँ लिख देते हैं एन एच वन। और जो दिल्ली से लेकर कलकत्ता तक का है वो है एन एच टू। तो इस तरीके से जो जीटी रोड है वो एन एच वन और एन एच टू इन दोनों को मिलाकर क्या है जीटी रोड बनाई गई है, जो कि शेरशाह सूरी के द्वारा बनाई गई थी। और ये प्राचीन समय में पाकिस्तान से लेकर बांग्लादेश के चटगांव तक थी और वर्तमान समय में अमृतसर से कलकत्ता तक है। तो जो क्वेश्चन मेनली आते हैं वो यही आते हैं उत्तर दक्षिण गलियारा के बारे में, पूर्व से पश्चिम गलियारा के बारे में, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, या फिर जीटी रोड के बारे में, या फिर क्वेश्चन आता है कि सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है। तो सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग अगर हम पुराने नंबर के अकॉर्डिंग देख रहे हैं तो N H forty seven A. N H forty seven A कहाँ पर है? तो ये केरल में है। यहाँ पर एक नेशनल हाईवे है जिसका नाम है N H forty seven A. Kerala में एक द्वीप है वेलिंगटन द्वीप, तो वहीं पर ये नेशनल हाईवे है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है स्वर्णिम चतुर्भुज। तो नॉर्मली ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर एक स्कीम यानी कि ये सड़क से रिलेटेड है, तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है ये किससे रिलेटेड है, तो ये किससे रिलेटेड है, ये सड़क से रिलेटेड है।
तो इसमें मेन बात क्या थी कि जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना थी, योजना है, इसमें क्या है कि जो भारत के चार बड़े महानगर हैं उन्हें आपस में जोड़ना था। अब ये कौन कौन से महानगर हैं? तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता। ये जो चार महानगर हैं इन्हें आपस में जोड़ने के लिए ये योजना चलाई गई थी और ये जो योजना है वो 2000 में चलाई गई थी और किसके टाइम पीरियड में चलाई गई थी? तो अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पीरियड में चलाई गई थी। और ये जो परियोजना है ये कब खत्म हुई थी? तो ये 2012 में खत्म हुई है। तो इसमें क्या है, दिल्ली से लेकर मुंबई, उसके बाद मुंबई से चेन्नई, चेन्नई से कलकत्ता एंड कलकत्ता से दिल्ली, ये जो चार महानगरों को जोड़ना है यही स्वर्णिम योजना से रिलेटेड है। तो इसमें कौन-कौन से नेशनल हाईवे आते हैं इसके बारे में देख लेते हैं। तो नॉर्मली अभी हमने पढ़ा था कि एन एच वन और N H two G T road के बारे में हमने पढ़ा था कि जो कलकत्ता से दिल्ली तक है वो है एन एच टू एंड दिल्ली से जो आगे जाती है अमृतसर तक वो है एन एच वन। तो नॉर्मली यहाँ पर हमारा एक कंसेप्ट क्लियर हो गया कि इसमें स्वर्णिम जो चतुर्भुज योजना है इसमें कौन सा नेशनल हाईवे आता है, तो एन एच टू। इसके अलावा कौन सा आता है, तो दिल्ली से लेकर जो मुंबई तक का एरिया है वहां पर आता है एन एच एट। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, राष्ट्रीय राजमार्ग, तो एन एच फोर्टी फोर। अगर आ जाए सबसे छोटा कौन सा है तो N H forty seven A. अगर आ जाए कि भारत का सबसे बिजी यानी कि जो सबसे ज़्यादा व्यस्तम है वो नेशनल हाईवे कौन सा है, तो एन एच एट। तो ये कहाँ से कहाँ तक है, तो दिल्ली से मुंबई तक जाता है। इसके बाद मुंबई से चेन्नई तक जो रा, राष्ट्रीय राजमार्ग है यानी कि एन एच है वो कौन सा है, तो इसका जो नाम है वो है एन एच फोर। तो इसे आप किस तरीके से याद रख सकते हो, एन एच वन यहाँ पर हो गया तो ये हम काउंट कर नहीं सकते क्योंकि ये महानगरों को जोड़ रहा है, तो टू यहाँ पर, टू के जस्ट सामने जस्ट सामने कौन सा है एन एच फोर, यहाँ पर है एन एच एट और जो चेन्नई से लेकर कलकत्ता तक जाता है वो है एन एच फाइव। तो इस तरीके से जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है इसमें कौन कौन से नेशनल हाईवे आते हैं, तो एन एच टू आता है, N H eight, N H five and N H four. ये जो चार नेशनल हाईवे हैं ये स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से रिलेटेड करते हैं। सो होपफुली आपको ये जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है इसके बारे में समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर मैंने चार महानगरों के नाम लिख दिए हैं, तो आप इस इस तरीके से समझ सकते हो। एंड इस तरीके से अगर हम नेशनल हाईवे पढ़ेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा ईजी वे में याद भी हो जाएगा। अब जब हमने इतने सारे नेशनल हाईवे के बारे में बात की है तो मेन एक क्वेश्चन ये भी आता है कि जो नेशनल हाईवे है उसका निर्माण और उसका रखरखाव कौन करेगा। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, तो इसका जो आंसर है वो है राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण।
या फिर यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण भी आ सकता है। इसका नाम अगर शॉर्ट फॉर्म पूछी जाए तो एन, एन से राष्ट्रीय, एच से हाईवे, फिर एन एच ए आई, ये इसका नाम बनता है। अगर क्वेश्चन में आ जाए, यानी कि अगर आपको ऑप्शन ये दिया हो रा-, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, तो इसका आंसर ये आएगा। अदरवाइज अगर ये नहीं दिया गया है तो इसका एक और नाम है, तो उसके बारे में देख लेते हैं। ये बाद में बना था, इससे पहले एक संस्था बनी गई थी जिसका नाम था केंद्रीय। तो नॉर्मल है कि नेशनल हाईवे है तो ये केंद्र से रिलेटेड करते हैं, यानी कि केंद्र सरकार है जो उनका इसके ऊपर कंट्रोल होता है। तो केंद्रीय लोक निर्माण विभाग, तो इसकी जो श-, फॉर्म है वो क्या है, सी, सी से केंद्रीय, पी से पब्लिक, डब्ल्यू से वर्क, डी से डिपार्टमेंट। तो इस तरीके से ये दो नाम हैं जो कि एनएच यानी कि नेशनल हाईवे के निर्माण रख रखाव से रिलेट करते हैं। सो होपफुली आपको नेशनल हाईवे हैं जो वो समझ में आ गए होंगे। एंड इसके साथ ही अब जो 2019 के अकॉर्डिंग जो आंकड़े आए हैं उसके, उसके अनुसार जो वीडियो है वो आपको कल अपलोड करवा दी जाएगी। एंड ज़्यादातर क्वेश्चन क्या होता है कि पुराने ही नेशनल हाईवे के पूछे जाते हैं, तो उसके लिए ये जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। एंड इसके साथ ही अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो वो भारत में किस राज्य में है, तो नॉर्मली इसका जो आंसर आएगा वो है मुंबई। मुंबई में सबसे ज़्यादा क्या है, एन एच नेशनल हाईवेज है। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.